हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ डेटा यूसेज जो होता है इसको आप किस तरीके से ऑन या फिर ऑफ़ कर सकते हो या सेट कर सकते हो। आज की वीडियो के अंदर बात कर रहा हूँ डेटा यूसेज के बारे में बात करने वाला हूँ, उसकी सेटिंग के बारे में। अगर बंद करना चाहते हो तो बंद भी कर सकते हो, अगर पहले से चालू है तो, और अगर चालू करना चाहते हो तो वो भी मैं आपको सिखा दूँगा इस वीडियो के अंदर। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे ये पहला नेटवर्क वाला ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा, सिम वन सिम टू जिसमें डेटा हो उसको आपको सेलेक्ट करना होगा। या तो इसको बैक करके आपको यहाँ पे डेटा मोबाइल डेटा के नीचे डेटा यूजेस पे क्लिक करना है और यहाँ से डेटा यूजेस लिमिट और डेटा सेविंग और डेटा एक्सेस वाले ऑप्शंस पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कौन सा डेटा ज़्यादा एक्सेस कर रहा है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे डेटा यूसेज पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आप डेली लिमिट भी सेट कर सकते हो, यहाँ से ऑन कीजिए और यहाँ से एम बी या फिर जी बी में भी सेट कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद इसको ऑफ़ कर देते हैं। यहाँ पे मंथली भी सेट कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे ऑन कर दिया। उसके बाद यहाँ पे मन एम बी और जी बी जो भी सेलेक्ट करना चाहते हो कर सकते हो। जी बी कितना जी बी, तो यहाँ पे हम डाल लेते हैं तीस जी बी इस तरीके से, या एक सौ तीस जी बी या तेरह जी बी जो भी डाल के उसके बाद डन पे क्लिक करेंगे, आपका डेटा लिमिट सेट हो जाएगा इस तरीके से। अगर इसको आप बंद करना चाहते हो तो इस पर क्लिक कीजिए, यहाँ पे आइए, इसको इस तरीके से बंद कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. I hope कि वीडियो पसंद आया होगा। ये डन पे ज़रूर क्लिक करें, तभी यहाँ पे ऑफ लिखा हुआ आएगा।